कर दोस्तों कुम कुम भागे के आने वाले एपिसोड में जहां एक बार फिर से प्राची बोलेगी कि ठीक है मैं इस घर को छोड़ने के लिए तयार हूँ क्योंकि प्राची कहीं न कहीं अब पूरी तरीका से अंदर से तूट चुकी है और रिया ने जो एक ढोंग का खेल खेला है प्राची के साथ में कि प्राची मेरे बच्चे के लिए तुम हमें छोड़ कर चली जाओ लेकिन दोस्तों कहानी में अब टोष्ट और भी ज़्यादा देखने को मिलेगा जहां पर आप लोग देखता हैंगे कि रणवीर एक बार फिर से सवी घर वालों को अपना डिसिजन सुनाता हुआ नजराने वाला है रणवीर बोलता हुआ नजराएगा कि इस घर से अगर क तुम लोगों की बज़े से मेरी किस तरीका से रिया के साथ में साधी हूई वह सभी जानते हैं लेकिन मैं प्राची को कभी धोगा ना दिया है और नहीं प्राची को धोगा देऊ उआ क्योंकि लगातार आप लोगों के कहने में मैं बहुत टाइम गुजार चुका हूँ सभी के साथ में लेकिन अब मैं चाहता हूँ कि या तो मेरा समय प्राची के साथ में गुजरे क्योंकि प्राची को इस समय मेरी सबसे अधिक जरूरत है लेकिन दोस्तों जो कि पूरा परिवार ये बोलता हुआ नजर आता है रन्वीर से कि रन्वीर जो तुम सोच रहे हो वैसा कुछ नहीं है प्राची अपने अप मैनेज कर सकती है लेकिन दोस्तो रणवीर बोलता हुआ नजर आएगा कि प्राची नहीं अपने आप मैनेज कर सकती प्राची को मेरी जरूरत है और दोस्तो प्राची भी बोलते हुए नजर आने वाली है रणवीर से कि रणवीर अब भला इसी में है कि मैं इस गर को हमेशा मेशा के लिए तुम्हारी रिया के पास में छोड़ कर चली जाओं क्योंकि तुम्हें लग रहा है कि तुम यह जो दिखावट कर नाटा करोगे वो मुझे समझ में नहीं आएगा लेकिन मैं तुमारी बात को पूरी तरीका से समझ चुकी हूँ और अगर तुम्हारी खुसी वाके में रिया के साथ है तो तुम रिया के साथ में खुस रहो आज के बाद में तुम्हारा और मेरा किसी भी तरीका का कोई कॉंटेक्ट नहीं होने वाला क्योंकि अब मैं हमेशा हमेशा के लिए आपकी जिन्दकी से जा रही हूँ अलविदा क कहे कर जिसके बाद मैं रणवीर बोल देगा कि मैं ऐसा होने ही नहीं दूंगा साथ ही दोस्ता अनुरोद करना चाहूंगा चैनल को सब्सक्राइब करने की बाद में वीडियो को लाइक कीजिए और कॉमेंट करके जरूर बताई